अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप सब लोगों को सिखाऊंगी ये पूरा जो डिज़ाइन है ये बहुत ही ट्रेंडिंग में है और हर जगह पे अवेलेबल है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और इसको मैं पार्ट वाइज शूट कर रही हूँ। ये पार्ट वन है, पार्ट टू नेक्स्ट डे आएगा और part three day after tomorrow आएगा। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने नीचे जाली डाली है। इसकी वीएल होती है, जो कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि वीएल होती है, हर डिज़ाइन में होती है, हर पैटर्न में होती है। मैंने यहाँ पे वीएल नहीं की है, सिर्फ ऊपर वाली जाली डाली है, नीचे वाली नहीं ली है। साइड में हमें दो लीफ्स बनाने हैं, उसके ऊपर हमें कसफुल बनाना है, फिर सबसे टॉप पे एक और लीफ बनाना है। तो यहाँ से मैंने कनेक्ट किया है और अब मैं लीफ बना रही हूँ। अगर आप मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, अगर आप मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कीजिए। यूट्यूब पे मैं वीडियो अपलोड करती हूँ छः बजे सिक्स पी एम एंड फेसबुक पे वन फाइव पी एम, यानी कि एक बज के पाँच मिनट पे। तो प्लीज़ आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा कि मैं कैसे कर रही हूँ, आपको भी ऐसे ही करना है। ये वाला जो ट्रेस है, ये वाला जो डिज़ाइन है, ये हर जगह पे अवेलेबल है, लगभग लगभग हर जगह पे, क्योंकि बहुत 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 ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, हर कोई इसको करना चाहता है। और अगर आप बिगनर हैं तो भी आप इसे कर सकते हैं, अगर आप प्रोफेशनल हैं तो तो आप इसको कर ही सकते हैं ऑलरेडी। ये बहुत इजी है, बहुत सिंपल है। अगर आप बिगनर हैं, अगर आपने लीफ्स वाला जो पैटर्न आता है, अगर आपने वो वाला किया हुआ है तो आप इसको इजीली कर पाएंगे। इस डिज़ाइन को करने के बाद आपकी जो जाली है वो भी ठीक हो जाएगी, उसमें बहुत ज़्यादा सुधार आएगा और आपका हाथ भी अच्छे से बैठेगा कि अलग-अलग डिज़ाइंस पे जो बिगनर्स होते हैं उनका हाथ नहीं बैठता है। तो आपको ट्राई करना है कि आप अगर एज अ बिगनर काम कर रहे हैं तो आपको कुछ ऐसे डिज़ाइनर्स चुनने हैं जिससे आपको हेल्प मिले, आपका हाथ बैठने में, आपका जो काम है वो काफ़ी हद तक साफ़ हो जाए। यहाँ पे हमें लीफ बनाना है और जब भी अगर आप बिगनर हैं तो आपको नहीं समझ आ रहा है कि इसको कैसे करना है, तो ध्यान रखिएगा कि हमें जो पैटर्न है ये स्ट्रेट है, तो हमें नीचे से इसको ऊपर करते हुए जाना है, ऊपर से नीचे की तरफ नहीं आना है। अगर कभी भी स्ट्रेट डिज़ाइन आपका है, आपको हमेशा याद रखना है कि जो भी स्ट्रेट डिज़ाइन होता है उस डिज़ाइन को हमें नीचे से ऊपर की तरफ करते हुए जाना है, ऊपर से नीचे की तरफ करते हुए नहीं आना है। और यहाँ जो हमारा लीफ है वो काफ़ी बड़ा है, उसमें गैप है। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमारी जाली है उसको हम नॉर्मल ही डालेंगे, नॉर्मल से बड़ी नहीं डालेंगे क्योंकि फिर वो हमारा डिज़ाइन अच्छा नहीं लगेगा, वो अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगता है अगर आप बहुत ज़्यादा बड़ी जाली डालते हैं। तो इसलिए हम जाली उतनी ही डालेंगे जितनी हम जाली डालते हैं। अगर अंदर गैप रहती है तो उस गैप को हम प्लेन लेके फिल कर सकते हैं। अगर ज़्यादा बहुत ज़्यादा गैप रहती है, कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारी जगहों पे इस तरह के पैटर्न्स अवेलेबल होते हैं और उनमें जो लीव्स होते हैं उनके बीच में बहुत ज़्यादा गैप आती है, तो आप उसके अंदर चिमटे भर सकते हैं छोटे-छोटे, अगर आप प्लेन नहीं भरना चाहते हैं। और अगर उसमें और भी ज़्यादा गैप है तो आप उसके अंदर एक छोटा सा लीफ भी भर सकते हैं।
पूरा आप ही पे है, अगर आप बिगनर हैं अच्छे से सीखें, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। ये जो डिज़ाइन है इसको आप इजीली मार्कर से भी ड्रॉ कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही इजी है। ये दोनों साइड से लीव्स है, ऊपर भी लीफ है और सेंटर में इसके दो कसफुल है। अगर आप बिगनर हैं, अगर आपके पास ये डिज़ाइन अवेलेबल नहीं है, आपको मार्केट में नहीं मिल रहा है, तो आप इसको जो साइड के दो कस्पल हैं आप उनको काट के सिर्फ साइड से दो लीव्स और ऊपर वाला लीफ रख सकते हैं, यानी कि दो दो लीव्स करके आप इसको बना सकते हैं। ऊपर एक लीफ, साइड से दो लीफ, वैसे भी एक डिज़ाइन आता है। तो बिगनर्स के लिए ऐसे ऐसे डिज़ाइन जो होते हैं वो बहुत हेल्पफुल रहते हैं, क्योंकि उससे आपकी जाली जो है उसमें बहुत ज़्यादा सुधार आता है, तो आपका डिज़ाइन जो है वो बहुत अच्छा होता है। आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करिए, तभी आपको समझ में आएगा। आप वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं तो आपको समझ में नहीं आता है कि मैंने कैसे किया है। मैं वीडियो को फॉरवर्ड भी नहीं करती हूँ, मैं इसमें उतना ज़्यादा एडिट भी नहीं करती हूँ ताकि आप लोगों को आसानी से समझ आए, क्योंकि ये काम ऐसा है कि आपको देखना ही पड़ेगा पूरा कि कैसे करना है, किस तरह से करना है, हमें जो सुई है उसको कैसे लेना है, हमें अंदर प्लेन भरना है उसको कैसे भरना है। तो इस डिज़ाइन को मैं पार्ट वाइज शूट कर रही हूँ, जैसा कि मैंने आपको बताया और मैंने आपको टाइमिंग भी बता दी है कि मेरी टाइमिंग क्या है अपलोड करने की। तो आप प्लीज़ उस टाइम पे ऑनलाइन आइए और देखिए कि मैंने नेक्स्ट जो पार्ट अपलोड किया है उसमें मैंने कैसे किया है। आप में से बहुत सारे लोग मुझे टेक्स्ट करते हैं कि हमें पर्सनली वीडियोज़ भेजो, इस डिज़ाइन पर वीडियो भेजो, उस डिज़ाइन पर वीडियो भेजो, मुझे डिज़ाइन सेंड करो। तो मैं उसके लिए नहीं हूँ। मैंने आपको सिर्फ मेरा इंस्टाग्राम दिया है कि अगर आपका काम है, आप वो मुझसे शेयर करना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं कि आपका काम किस हद तक सही है, आपका आपके काम में कुछ और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है या बिल्कुल ठीक है, तो उसके लिए मैंने आपको वो सब दिया है। मैंने आपको इसलिए नहीं दिया है कि आप मुझे वहाँ पे पर्सनली जाके मैसेज करें कि मुझे डिज़ाइन सेंड करो, मुझे वीडियो सेंड करो। आप में से बहुत सारे लोग जिसे ऐसा लगता है जैसे कमांड कर रहे हैं, तो उसके लिए नहीं है। तो प्लीज़ उन सारी चीज़ों को आप अवॉइड कीजिए, मेरी भी प्राइवेसी का ख्याल रखिए। बाकी आपको किसी और डिज़ाइन पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं, आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं और मैं कोशिश करूँगी कि मैं उस डिज़ाइन पे जल्दी से जल्दी वीडियो लेके आ सकूँ। अगर आप आपका काम मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है fidaaniqbal, पब्लिक अकाउंट है, आप फॉलो कर सकते हैं, डायरेक्टली टेक्स्ट कर सकते हैं। I hope कि इस डिज़ाइन से आपको बहुत सारी हेल्प मिले। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको बहुत सारी हेल्प मिले और अगर आप प्रोफेशनल हैं तो भी आपको हेल्प मिले। और कोशिश मेरी हमेशा यही रहती है कि आपको हेल्प मिले। मैं जो भी अपलोड करूँ उसमें मैं आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ टिप्स शेयर करूँ जिससे आपको घर बैठे ही आपका काम करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो नहीं जा सकते हैं कहीं और काम सीखने के लिए, इसीलिए मैं काफ़ी सारी टिप्स शेयर करती हूँ मेरी एक्सपीरियंस के हिसाब से। I hope कि इन वीडियो से आपको हेल्प मिल रही होगी। तो प्लीज़ एंड प्लीज़ अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप मुझे फेसबुक से देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कर दीजिएगा। इसका पार्ट टू मैं शूट करूँगी और वो जब ये वीडियो लाइव आएगा उसके नेक्स्ट डे आएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए। अल्लाह हाफिज़।